जय हिंद दोस्तों। तो जितने लड़कों ने शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया में अपना Gp Rating के लिए जुलाई Batch 2024 के लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया था, उनका इंटरव्यू का कॉल लेटर आया था और उसके बाद इंटरव्यू भी उनका क्लियर हो गया, तो उनका मेडिकल का भी कॉल लेटर आ गया है। तो आपको मेडिकल कैसे कराना है, कहाँ जाना है, क्या प्रोसीजर होगा, कितनी फ़ी जमा करनी पड़ेगी, ये सारा डिटेल हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि यदि वीडियो हमारा देख रहे हैं या यूट्यूब चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे और शेयर करना तो बिल्कुल ही ना भूलें, क्योंकि मैं Merchant Navy से रिलेटेड वीडियो हमेशा इस यूट्यूब चैनल पर लाते रहता हूं। तो चलिए दोस्तों हम लोग शुरू करते हैं। तो जैसा कि देख रहे हैं आप, 21 जून को इनको मेल प्राप्त हुआ है, बहुत सारे लड़कों को मेल भी आया हुआ है और बहुत सारे लड़के मेरे को मैसेज भी किए हुए हैं कि कैसे क्या करना है। Refer to interview conduct for the general purpose rating leading to NCB second mate course from the अट्ठारह अठारह तारीख से लेके बीस तारीख तक जो आपका हुआ था उसके बारे में इन्होंने इंटरव्यू के बारे में जिक्र किया है। Based on your the performance in the written examination and the interview you have been shortlisted for the medical examination. आपको मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया, यानी जिसको ये मेल आ गया है समझो वो शॉर्टलिस्ट हो गया मेडिकल के लिए। अब मेडिकल कराएंगे, अगर मेडिकल फिट हो जाते हैं तो आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हो जाएगी। You are request to report. अब आपको मेडिकल कराने कहाँ जाना है तो M T I Powai from the medical examination form 24 से 26, यानी 24, 25, 26 को मेडिकल होगा, आपको इसी बीच में जाकर मेडिकल करा लेना है। After successfully medical examination report to M T I maritime training institute Powai with the medical fitness report. जैसा ही आपका मेडिकल कंप्लीट हो जाता है तो जो मेडिकल रिपोर्ट आपको मिलेगा वो ले जाकर सबमिट करना पड़ेगा आपको। एजुकेशन सर्टिफिकेट, उसके साथ साथ आपको अपना एजुकेशन जो आपने टेन ट्वेल्व पास किया उसकी सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट अगर आप कास्ट फॉर्म फिलअप किए होंगे कि O B C C S T S C S है तो लेके जाने है, अगर आप जनरल ओपन भरे होंगे तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पासपोर्ट लेके जाना है, रेविलेंट और डॉक्यूमेंट, और जितने भी डॉक्यूमेंट आपके पास हैं वो लेके जाइएगा, ठीक है। After the submission of the document and the confirmation from the M T I Powai you are you are to deposit one point five lakhs, यानी एक लाख पचास हज़ार रुपये as the admission fee as the applicable. और आप जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा, सारा चीज़ सही होगा, तो आपको डेढ़ लाख रुपए वहाँ पर पेमेंट करना पड़ेगा एडमिशन के लिए। Your admission will be only confirm on the receipt of the admission fee and the verification of document. अगर आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो गया और आपने फ़ी पेमेंट कर दिया तभी आपका सीट क्या होगा तो कंफर्म होगा, ठीक है। Please note passport is the compulsory for the registration on the DG shipping site. कहने का मतलब है कि जब आप मेडिकल कराने जाएंगे, जब आप अपना एडमिशन लेने जाएंगे, जब अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने जाएंगे तो एट the time आपके पास पासपोर्ट होना मैंडेटरी है, क्योंकि बिना पासपोर्ट का डीजी शिपिंग साइट पर आपका रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। तो बहुत सारे लड़के पासपोर्ट का इंतजार कर रहे हैं, तो भाई किसी तरह पासपोर्ट अपना लाओ और जाओ, ठीक है।
Informally course will be comes from the first week of July 2024, यानी आपका जो सेशन शुरू होगा फर्स्ट वीक जून, माने समझिए कि 1 या 2 जुलाई से आपका क्लासेस शुरू हो जाएंगे। तो यही सारी डिटेल इसमें लिखी हुई है, तो इस डिटेल को फॉलो कीजिए और फॉलो करते हुए आप क्या कीजिए, तो आप अपना, जाइए, अपना वेरिफिकेशन कराइए, अपना मेडिकल कराइए। तो यही एक छोटी सी वीडियो है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, कोई मिस्टेक हुआ हो तो कमेंट करें ताकि मैं इसे सुधारूं। तो thank you so much for watching this video. Thank you everyone, thank you so much.